हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। आज हम लोग जानेंगे नवरात्रि पर आसान हिंदी निबंध बहुत ही आसान शब्दों में। तो आओ शुरू करते हैं। नवरात्रि। नवरात्रि हिंदू धर्म का एक महत्वपूर्ण त्यौहार है। यह त्यौहार आश्विन मास के शुक्ल पक्ष में मनाया जाता है, जो सितंबर और अक्टूबर के बीच में होता है। नवरात्रि के इस पावन अवसर पर लोग माँ दुर्गा की आराधना करते हैं और उनका आशीर्वाद प्राप्त करते हैं। नवरात्रि के दौरान लोग अपने घरों को सजाते हैं और मंदिरों में माँ दुर्गा की मूर्ति की पूजा करते हैं। इस पर्व पर दुर्गा माँ के नौ रूपों की पूजा की जाती है। पहली शैलपुत्री, दूसरी ब्रह्मचारिणी, तीसरी चंद्रघंटा, चौथी कुष्मांडा, पांचवी स्कंद माता, छठी कात्यायनी, सातवीं कालरात्रि, आठवीं महागौरी और नौवीं सिद्धिदात्री। नवरात्रि के नौ दिन लोग माता के लिए उपवास रखते हैं और अष्टमी या नवमी के दिन माता का विशेष भोग तैयार कर नौ कन्याओं को पूजते हैं। नवरात्रि में माता के जागरण और संगीत डांडिया कार्यक्रम आयोजित किए जाते हैं। यह त्यौहार विभिन्न रंगीन पर्वों के साथ मनाया जाता है और लोग धूमधाम से नृत्य और संगीत का आनंद लेते हैं। दुर्गा पूजा के बाद दशहरा के रूप में रावण दहन का आयोजन किया जाता है, जिसे विजयदशमी के रूप में भी मनाया जाता है। नवरात्रि का त्यौहार बहुत ही खुशियों भरा त्यौहार है। तो इस तरह से नवरात्रि पर आसान हिंदी निबंध लिख सकते हो। अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care. Thank you.